नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Rohan Chaudhary और आज की वीडियो में आप लोगों को सिखाने वाला हूं कि आप कैसे कैनवा ऐप का इस्तेमाल करके एक अच्छी प्रोफेशनल क्वालिटी की thumbnail बना सकते हो अपनी YouTube videos के लिए, जो कि काफ़ी अच्छे views आप लोगों को गेन कराने में हेल्प करेगी। तो मैं बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करूंगा, बट आपका काम है वीडियो को लाइक करना। So please make sure video को लाइक किए बिना मत जाना, ठीक है। And let's get started.
So guys, ये है कैनवा ऐप और आप इसे फ्री में एकदम एकदम फ्री में, ठीक है, इंस्टॉल कर सकते हो प्ले स्टोर से। और बस जाओ, इंस्टॉल करो और इस ऐप को ओपन करो, साइन अप करो। और फिलहाल मैं आप लोगों को बना के दिखाने वाला हूँ एक YouTube thumbnail. तो यहाँ पे मैं सर्च करूँगा YouTube thumbnail के लिए। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पे YouTube thumbnail आपको लिखा हुआ दिख जाएगा, आप उस पर क्लिक कर दो, ठीक है। अब जैसे ही आप इसके ऊपर में क्लिक करोगे तो आपके सामने में कुछ इस तरह की विंडो खुलेगी, जिसमें आप लोगों को एक ब्लैंक पेज दे दिया जाएगा और फिर उसके बाद में आपको उसे डिज़ाइन करना है। अब इसे डिज़ाइन करने के लिए क्या करना है कि सबसे पहले तो देखो मैं इसका कलर चेंज करना चाहूँगा, क्योंकि वाइट पन्ने पे कौन ही बनाना चाहेगा एक thumbnail को, ठीक है। तो मैं ये जो वाइट प्लेन पेज है इसको एक अलग रंग देने वाला हूँ। जो मेरा पर्सनल फेवरेट है वो है स्काई ब्लू और जो डार्क ब्लू होता है उसका मिक्सचर, जो अभी आप मेरे बैकग्राउंड में भी देख रहे हो, तो मैं इसे यूज़ करने वाला हूँ। सो, अब क्योंकि ब्लू समझदारी का कलर भी होता है तो मैं उसी लिए उसको यूज़ करने वाला हूँ। मे भी हो सकता है कि अभी आगे बढ़ जैसे जैसे हम जाएंगे तो हो सकता है मैं कलर चेंज कर दूँ, जैसा मैं टेक्स्ट डाल रहा हूँ, जिस तरह का मैं फ़ॉन्ट डाल रहा हूँ, क्योंकि मैं हर बार थोड़ा अलग बनाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो इसीलिए ये मैं ब्लू कलर में से कोई सा भी चूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। वैसे इसमें से जितने भी ये जिन पे किंग बना पड़ा है, जो ताज बना पड़ा है, वो प्लीज़ यूज़ मत करना, वो पैसों में मिलेगा। अगर आप फ्री में यूज़ करना चाहते हो तो आप उसे यूज़ नहीं कर पाओगे, ठीक है। उसके अलावा जिन पे वो ताज का सिंबल ना हो उन्हें आप यूज़ कर सकते हो। तो फ्री में भी इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, मतलब अच्छी चीज़ें हैं, तो आप लोग इसमें से फ्री वाली चीज़ें यूज़ कर सकते हो या फिर इनका ट्रायल ले सकते हो, जिसके लिए आपको एक रुपया भी देना नहीं पड़ेगा, ठीक है। फिलहाल के लिए मैंने ये चूज़ कर लिया है। अब मैं सबसे पहले टेक्स्ट लिखने से पहले मेरा पर्सनल है कि आ, मैं इसमें इलस्ट्रेशंस डालता हूँ कुछ, यानी कि कुछ आइकॉन्स। तो क्योंकि मैं वीडियो अपलोड करने के ऊपर ये thumbnail बना रहा हूँ कि मतलब youtube पे वीडियोस कैसे अपलोड करते हैं प्रोफेशनली, तो उसके रिलेटेड मैं एक thumbnail बनाने वाला हूँ। Then मैं इसके अंदर सबसे पहले वीडियो के लिए रिलेटेड कुछ डालूंगा। तो ये सारे कुछ क्लैप्स हैं। अब मैं इनमें से कोई भी कुछ डाल सकता हूँ अगर जो मुझे फ्री में अवेलेबल हो और वो मुझे अच्छा भी लगे। तो इनमें से एक जो क्लैप है वो थोड़ा ऊपर की साइड मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर, यहाँ पे एक आपको क्लैप दिखाई दे रहा होगा, हाँ ये वाला क्लैप जो है, तो इस वाले क्लैप को मैं यहाँ पे साइड में रख देता हूँ, ठीक है। तो अब जो मेरा आधा पोर्शन है लगभग thumbnail का वो भर जाएगा ग्राफिक्स से, ठीक है, जो कि देखने में अच्छा लगता है। बेसिकली जो ग्राफिक्स हैं वो देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं, ठीक है। तो इसीलिए मैंने इसको चूज़ किया है। अब क्योंकि ये सिर्फ एक वीडियो क्लैप है, पर हमें दिखाना है कि हम YouTube वीडियो अपलोड कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वैसे तो शायद मैं जब यहाँ सामने आऊँगा तो छुप जाएगा, बट फिर भी हमारा काम है यहाँ पर अच्छे से सजाना। तो मैं इसमें एक youtube का लोगो भी डालना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ इस youtube के लोगो को यहाँ साइड, मतलब साइड सेक्शन में बीच में डाल दूँगा, जिससे कि लगे कि भैया ये youtube का क्लैप है, यानी कि YouTube वीडियो का क्लैप है। तो ये है कुछ। अब क्योंकि देखने में थोड़ा आपको वैसे ही अच्छा लग रहा होगा कि हाँ भाई एक साइड प्रॉपर ग्राफिक्स हैं, ठीक है, आपको खुद भी देखने में अच्छा लग रहा होगा। तो अब मैं क्या करूँगा, अब मैं इसके अंदर कुछ टेक्स्ट डालना शुरू करूँगा जो मेरे मेन की पॉइंट्स है, जैसे कि अपलोड YouTube वीडियो। तो इस तरह से मैं इसको डालना शुरू करता हूँ। सो गाइस मैंने सारे टेक्स्ट डाल दिए, मतलब यही तीन कीवर्ड्स हैं। देखो मैं बता रहा हूँ, अगर आपको thumbnail बनाना है ना तो हमेशा कम से कम अक्षरों का इस्तेमाल करो। मतलब अक्षर मतलब वर्ड्स, बेसिकली मैं वर्ड्स बोलना चाहता था, अक्षर निकल गया। आप लोगों को कम से कम वर्ड्स लिखने हैं, पर ऑन पॉइंट होना चाहिए आपका thumbnail, ठीक है। अगर आप एक professional thumbnail बना रहे हो तो उसमें बात ऑन पॉइंट होनी चाहिए, ताकि जो लोग आएंगे आपकी वीडियोज़ देखने के लिए उन्हें अपने आप ही ऐसा फील आना चाहिए कि भैया एक प्रोफेशनल बंदा है जिसकी ग्राफिक नॉलेज काफ़ी अच्छी है। और जितने अच्छे ग्राफिक्स होते हैं उनमें कम से कम टेक्स्ट का इस्तेमाल किया जाता है। तो अब जो ये क्या बोलते हैं, ये जितने भी टेक्स्ट लिखे हैं मैंने उन सभी का मैं फ़ॉन्ट चेंज करने वाला हूँ। आप अपने मुताबिक फ़ॉन्ट्स लगा कर देख सकते हो, ठीक है, या फिर साइड में देख सकते हो कि मैं किस तरह के फ़ॉन्ट्स को यूज़ कर रहा हूँ। तो इन सभी फ़ॉन्ट्स का इस्तेमाल करके आप जो कि ये जितने भी टेक्स्ट हैं उन सभी को अच्छे से डिज़ाइन कर सकते हो कि हाँ भाई ये टेक्स्ट मैं इस फ़ॉन्ट के साथ यूज़ करना चाहता हूँ। मैं फ़िलहाल एक ही तरह का फ़ॉन्ट सभी के लिए यूज़ करने वाला हूँ। तो देख लेते हैं कि भैया किस तरह से आप लोगों को इसका जो एंड लुक है वो देखने को मिलता है। सो गाइस फाइनली मैंने इन सभी के जो फ़ॉन्ट्स हैं वो सेम तरह से चेंज कर दिए हैं और अब मैं इनके कलर्स को चेंज करने वाला हूँ, क्योंकि जो टेक्स्ट है वो डार्क एरिया में है और डार्क एरिया में जितने भी टेक्स्ट होते हैं वो जितने लाइट हों उतने ज़्यादा अच्छा होता है। और हाँ, एक चीज़ और बताना भूल गया था कि मैंने इसमें एक youtube का जो लोगो है लिखा हुआ और डाला है, ताकि मैं youtube की जगह मैं टेक्स्ट में लिखने की जगह मैंने उसको भी एज अ ग्राफिक ही यूज़ किया है। तो इससे क्या है कि थोड़ा और अच्छा लगने लगेगा। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि मैंने इन सभी को वाइट कलर में कर दिया है और अब मैं ज़रा इन्हें थोड़ा बहुत मैनेज करने के लिए ऊपर नीचे छोटा मोटा बड़ा कर रहा हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि कुछ इस तरह से है और कई लोग हैं जो कि इसको ऐसे भी अपलोड करना पसंद करेंगे। मतलब अभी जितना आपको दिख रहा है ये भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, पर इससे भी ज़्यादा हमें आगे जाना है, क्योंकि ये चलो नॉर्मल है, नॉर्मली लोग ऐसा बना सकते हैं, ठीक है, पर एक अच्छा सा प्रोफेशनल लुक भी आना ज़रूरी है। अब जैसे कि आप सभी देख सकते हो कि ये कुछ thumbnail है जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में, ठीक है, पर स्टिल मैं इसे थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करके देखूंगा। आप जैसा कि देख सकते हो तो आपको भी एक अच्छा खासा आइडिया लग जाएगा कि भैया thumbnails को कैसे इधर उधर मैनेज करना होता है, ठीक है। तो मैं क्लैप्स को भी थोड़ा ऊपर नीचे करके देख लिया, ये भी ठीक है मेरे हिसाब से। अभी जो क्लैप की पोजीशनिंग है वो भी काफ़ी सही हो गई है। अब मैं इसमें थोड़ी बहुत चीज़ें और चेंज करना चाहता हूँ। मैं इसमें अपनी खुद की एक फ़ोटो लगाना चाहता हूँ, जिससे कि लोगों को पता चले कि ये जो वीडियो है ये मेरी खुद की है। किया करेंगे अगर वो आपके videos देखना पसंद करते हैं तो। तो जैसे कि आप सब देख सकते हो कि मैंने पहले से एक फ़ोटो बनाकर रखी हुई है पिक्सल लैब से, तो आ, मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। वैसे मैं बता दूँ कि ये सारी चीज़ें आप पिक्सल लैब में भी कर सकते हो, बस इतना है कि आपको जो टेक्स्ट है, जो फ़ॉन्ट्स है वो बाहर से डाउनलोड करने पड़ेंगे और जो इमेजेस हैं ये सारी चीज़ें वो बाहर से डाउनलोड करनी पड़ेंगी, ठीक है। कैनवा में ये सब मिल जाता है, बस यही इतना ही है। तो यहाँ पे मैंने अपने आप को रिसाइज़ कर दिया है, ठीक है। देखो पीछे का youtube भले ही छुप गया हो, पर स्टिल लोगों को ऐसा लगेगा कि भाई पीछे रेड कलर का क्लैप है, यानी कि वो youtube से मैच करता है, ठीक है।
अब जो ये कलर है ये वैसे मुझे देखो ये जो thumbnail है ये स्टिल काफ़ी अच्छा लग रहा है, मतलब इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है नॉर्मली जो लोग बनाते हैं उससे, ठीक है। बट बट फिर भी मैं इसमें थोड़ी बहुत चेंजेस करना चाहूँगा। तो जैसे कि आ, मैं चीज़ों को हाईलाइट करना चाहता हूँ कि जैसे मैं वीडियो अपलोड के ऊपर बात कर रहा हूँ तो मैं अपलोड को थोड़ा हाईलाइट करना चाहता हूँ। सो यहाँ पर मैंने वीडियो को हाई हाईलाइट करने के लिए जो अपलोड है उसको हाईलाइट करने के लिए मैंने इसको ब्लैक बैकग्राउंड दे दिया है। एंड जो ब्लैक बैकग्राउंड है उसमें येलो कलर सबसे बेस्ट लगता है, ठीक है। तो इसका जो कलर है वो भी मैं चेंज कर दूंगा येलो में। तो जो अपलोड है उसको मैं येलो कलर कर दूंगा एंड शायद उसके बाद आप लोगों को अच्छा लगने लगे। और उसके बाद जो ये नीचे प्रोफेशनल लिखा पड़ा है इसका भी कुछ करेंगे, और जो ये videos है इसको भी हम थोड़ा बहुत ऊपर बड़ा नीचे करके देख लेते हैं। जो आपका thumbnail है ना उसमें एक अच्छी सी लाइनिंग बननी चाहिए। तो जैसे आप देख सकते हो मैं youtube को छोटा करके अपलोड के साइज़ का कर रहा हूँ कि जो अपलोड है उसके बराबर में youtube दिखाई दे, videos भी उसी के साइज़ में दिखाई दे, जिससे एक अच्छी सी लाइनिंग बनती है thumbnail में, ठीक है। वो देख के लोगों को मज़ा आएगा, लोगों को लगेगा कि हाँ भाई प्रोफेशनली बनाया गया है, बहुत सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए, ठीक है। वैसे ये एक बार आपने सीख लिया ना, मैं सच बता रहा हूँ, अगर आपने एक बार सीख लिया ना तो आपको जो मैं ये 10-15 मिनट की वीडियो दिखा रहा हूँ आपको इतना टाइम नहीं लगेगा, आपको 5 मिनट लगेगा, मैक्सिमम 5 मिनट लगेगा, ठीक है। तो बाकी ये जो प्रोफेशनली है इसका कुछ करना पड़ेगा, बट स्टिल मैं सोच रहा हूँ कि थोड़ा कलर वलर चेंज करके देख लें एक बार। तो मेरे ख्याल से ऑरेंज कलर शायद इस पर अच्छा लगे, क्योंकि इतना सारा जो हमने टेक्स्ट वेक्स्ट डाला उसमें ऑरेंज अच्छा लगेगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि ये हो गया हमारा जो thumbnail का बैकग्राउंड, वो है ऑरेंज। अब ऑरेंज तो हो गया है, पर अब हमें क्या करना है कि ऑरेंज होने के बाद जो ये youtube का लोगो है ना, ये जो चीज़ है ये थोड़ी निखर के नहीं आ रही है, youtube थोड़ा ढका हुआ ऐसा लग रहा है कि भैया मतलब वो मैच हो गया कलर के साथ बैकग्राउंड के। तो हमें क्या करना है, youtube को भी थोड़ा हाईलाइट करना पड़ेगा, तो अभी हम वो भी करेंगे, ठीक है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे एक शेप लेने की कोशिश करूँगा, तो चलो देख लेते हैं। हाँ, तो यहाँ पे मैं शेप पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे एक स्क्वायर लूँगा, और स्क्वायर को क्या करूँगा मैं कि अभी के लिए मैं इसे youtube के पीछे डालूंगा, ठीक है। youtube के पीछे डालकर मैं इसमें कलर्स को चेंज करूँगा, मे बी शायद मैं वाइट कर दूँ, तो एक काम करते हैं वाइट ही कर देते हैं, शायद वाइट अच्छा लगेगा इसके पीछे। तो यहाँ पे मैं इसे अब जाके बैकवर्ड कर देता हूँ, ठीक है। अगर बैकवर्ड आपको करना है तो ऊपर तीन डॉट मिलते हैं, तीन डॉट पे क्लिक करके आपको वहाँ एक ऑप्शन मिलेगा जिससे आप उसे बैक लेके जा सकते हो, मतलब लेयर को पीछे लेके जा सकते हो, ठीक है। फिलहाल मैंने इसको वाइट कलर कर दिया है। तो अब इसको मैं क्या करूँगा कि बैक लेके चला गया, तो देखो youtube जो है अब वो और ज़्यादा हाईलाइट होकर दिख रहा है। तो ऊपर ब्लैक है, ऊपर की साइड में ब्लैक एंड वाइट का कॉम्बो दिख रहा है, और नीचे की तरफ रेड वाइट एंड ब्लैक का कॉम्बो दिख रहा है, जो कि काफ़ी अच्छा कॉम्बो माना जाता है, ठीक है। अब जो videos है वो भी काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में, तो मैं इसे थोड़ा बहुत ऐसी छेड़छाड़ कर रहा हूँ। पर ये जो प्रोफेशनली लिखा पड़ा है नीचे, ये मुझे पर्सनली पसंद आ नहीं रहा है उतना। पर मैंने लिख तो दिया था कि मैं प्रोफेशनली दिखाना चाहता हूँ, पर जो ये प्रोफेशनली लिखा पड़ा है ये मुझे उतना ज़्यादा पसंद आ नहीं रहा, क्योंकि इसके नीचे मैं हिंदी में लिख दूंगा, ठीक है। बेसिकली मैं मेरा जो वीडियो है वो हिंदी में है, ठीक है, तो मैं इसमें हिंदी लिख देता हूँ नीचे।
जिससे कि थोड़ा अच्छा कलर वलर आए। बट स्टिल पहले जो ऊपर का हिस्सा है, जैसे कि मैंने आपको कहा था शुरुआत में कि जो ब्लैक है उसके साथ ये अपलोड में येलो मैं लगाऊंगा तो बहुत अच्छा लगेगा। तो अब देखो जो thumbnail है उसका कलर थोड़ा और अच्छा आ रहा होगा, आपको बेसिकली फ़र्क पड़ रहा है, ठीक है, आपका जो अटेंशन है सबसे पहले वहीं जा रहा होगा। तो अब ये जो नीचे का हिस्सा है इसको भरने के लिए मैं यहाँ पे लिख दूँगा हिंदी, ताकि लोगों को पता चले कि जो मेरी वीडियो है वो हिंदी में है, ठीक है। अगर आप भी चाहो तो ये कर सकते हो कि अगर आप अपनी रीजनल लैंग्वेज बनाते हो, जैसे कि अगर आप, अ, तमिलनाडु की तरफ से हो, आप कोई साउथ इंडियन लैंग्वेज बोलते हो, ठीक है, तो अपनी लैंग्वेज में अगर बना रहे हो तो वो लिखना ज़रूरी है, ताकि लोगों को लगे कि हाँ हमारी खुद की लैंग्वेज में है। आपको ज़्यादा views आएंगे, लोगों को लगता है कि कम views आएंगे, पर मेरे हिसाब से आपको लगता है ज़्यादा आने चाहिए views. मेरे को तो ऐसा लगता है कि भाई इससे ज़्यादा views आते हैं, बाकी आपका अपना पर्सपेक्टिव होगा। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया है हिंदी, पर ये हिंदी यार उतना मज़ेदार लग नहीं रहा है, ठीक है। आ, मुझे लगता है इसे चेंज कर देना चाहिए, ठीक है। फ़िलहाल तो मैं फ़ॉन्ट चेंज करके देखूँगा एक बार, ठीक है। आ, सबसे पहले मैं कलाम लगा कर देखता हूँ। कलाम एक काफ़ी अच्छा फ़ॉन्ट है जो कि हिंदी के लिए होता है, तो जैसे कि आप देख सकते हो, पर ये हिंदी मुझे उतना खास पसंद आ नहीं रहा है यार। सो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने जो ये हिंदी लिखा पड़ा था उसे भी थोड़ा चेंज कर दिया है, ठीक है, और उसे जो कलर है वो येलो दे दिया है। अब मैं इसका जो बैकग्राउंड है वो थोड़ा सा चेंज करने वाला हूँ। जैसे कि मैंने ऊपर की ओर ब्लैक को यूज़ किया है और येलो को यूज़ किया है, सो सेम चीज़ मैं शायद नीचे भी करने की ट्राई कर रहा हूँ कि आ, हो सकता है कि देखने में अच्छा लगे, ठीक है। तो मैं इस हिस्से को भी ब्लैक कर दूंगा, नीचे के हिस्से को, जिससे कि ये जो thumbnail है वो देखने में थोड़ा और ज़्यादा, मतलब बेसिकली आंखों को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा ये thumbnail, ठीक है। ये ऐसा मुझे लगता है क्योंकि जितना भी मैंने कलर साइकोलॉजी पढ़ा है उसके अकॉर्डिंग ये मुझे काफ़ी अच्छा लगता है कि सिमेट्री लाइन में अगर चीज़ें हों, यानी कि बेसिकली थोड़ी सिस्टमेटिक तरीके से लगाई गई हों, तो लोगों को अच्छा लगता है देखने में। तो I hope कि आप लोगों को भी ये देखने में अच्छा लग रहा होगा। मैं इसका ज़रा थोड़ा साइज़ वाइज मैनेज कर लूँ ज़रा, कि इधर उधर करके देख लेते हैं भैया कि बिल्कुल परफेक्ट लाइनिंग होगी तो मज़ा ही आ जाएगा कसम से, क्योंकि लोगों की आंखों को काफ़ी ज़्यादा अपीलिंग लगेगा। और अगर इतना professional thumbnail लोगों की आंखों के सामने जाएगा और आप अगर आप मेरी वीडियो को इस thumbnail के थ्रू देखोगे तो आप लोगों को पहले ही लग जाएगा कि भैया ये एक काफ़ी अच्छा thumbnail है और जिसने बनाया है वो काफ़ी ज़्यादा समझदार होगा, तो आप मेरी वीडियोस को शायद ज़्यादा भी देखना पसंद करोगे। तो ठीक है, तो ये है बेसिकली हमारा thumbnail. तो जैसे कि आप देख सकते हो कि ये हमारा फाइनल thumbnail है, ठीक है। बेसिकली मैं इसे फाइनल thumbnail घोषित कर रहा हूँ क्योंकि ये thumbnail देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है और इसमें कलर्स वलर्स जो हैं सब कुछ बिल्कुल सही से बैठ गया है। और इतनी लंबी वीडियो देखने के बाद आपको समझ में तो आ ही गया होगा कि भैया टेक्स्ट को किस तरह से यूज़ करना है, कलर्स को कैसे यूज़ करना है। सो बस मैं डाउनलोड के बटन पे क्लिक करके इसे डाउनलोड कर रहा हूँ और जैसे ही ये डाउनलोड हो जाएगा मैं इसे किसी भी YouTube वीडियो पे लगा सकता हूँ, मतलब जो भी मेरा YouTube वीडियो होगा उस पर एज अ thumbnail अप्लाई कर सकता हूँ, वो चाहे मैं मोबाइल से करूँ या फिर लैपटॉप से करूँ। अगर आप लोग चाहते हो मोबाइल से कैसे करते हैं ये सारी चीज़ें, बेसिकली अगर आप कुछ भी चाहते हो ना youtube के बारे में तो मुझे कमेंट करके बता देना, मैं उसके ऊपर वीडियो ज़रूर बनाऊँगा।
सो गाइस, कुछ इस तरह से आप लोग अपने YouTube videos के लिए कैनवा ऐप का इस्तेमाल करके हाई क्वालिटी professional thumbnails बना सकते हो। और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद है तो प्लीज़ मेक श्योर वीडियो को लाइक करना। कुछ भी दिमाग के अंदर है, चाहे कुछ बुरा ही है, प्लीज़ कमेंट में मुझे बताओ ताकि मुझे पता चले मेरी वीडियोस के बारे में या आपको क्या चाहिए उसके बारे में। एंड हो सके तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करना और साथ ही youtube का पूरा का पूरा कोर्स जितना वीडियो अपलोड होने वाला है मेरे चैनल पर, मेक श्योर कि उन सभी को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाना ऑल सिलेक्शन के साथ में। एंड I hope कि आप लोग ज़रूर करेंगे। तो मैं मिलता हूँ किसी के लिए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।